ओके, आज हम लोग useParams hook के बारे में पढ़ेंगे कि यूज पैरम हुक क्या करता है। अगर मैं जैसे React Router 5 की डॉक्यूमेंटेशन पे जाऊँ तो useParams का यहाँ पे मैं जाता हूँ useParams, तो useParams को अगर हमें यूज करना है तो हम क्या है आ, इसको इंपोर्ट कर लेते हैं React Router DOM से। और सपोज जैसे मैंने कुछ भी किया है, इंपोर्ट कर लिया useParams को React Router DOM को और इसको किसी एक वेरिएबल में असाइन कर लिया। एंड इसके बाद फिर हमें चेक करना है कि ये इसको यूज कब करेंगे इस useParams का। सो सपोज हमारे पास एक कभी-कभी कंडीशन होती है कि हम यूआरएल में क्या पास करते हैं कि सपोज हमें क्या है एक प्रोडक्ट का डिटेल पेज खोलना है, तो और प्रोडक्ट का डिटेल पेज हमें खोलना है उसकी आईडी के बेस में और उसके नाम के बेस पे खोलना है। तो प्रोडक्ट की, हर प्रोडक्ट की एक यूनिक आईडी होगी एंड प्रोडक्ट का नाम तो सेम हो सकता है, बट हमारे प्रोडक्ट की क्या होगी, आईडी क्या होगी, यूनिक होगी। और प्रोडक्ट का हम ये मान के चलते हैं कि प्रोडक्ट का नाम भी डिफरेंट डिफरेंट है। तो अगर मैं मुझे जैसे डिटेल पेज खोलना है तो हम जैसे कि React Router DOM में हम क्या पास करते हैं, रूट पाथ में मैंने यहाँ क्या पास कर दिया, स्लैश डिटेल पास कर दिया है and colon product ID pass किया है यहाँ पे। इसका मतलब यह है कि यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट आईडी हो सकती है। तो यहाँ पे ये टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है, सिक्स हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, इसको मैंने लिख दिया कॉलन प्रोडक्ट आईडी। इस कॉलन का लगाने का मतलब हो गया कि ये कुछ भी हो सकता है ये प्रोडक्ट आईडी। इसी तरह मैंने इसके बाद इसको क्या कर दिया है, प्रोडक्ट नेम दे दिया है। तो अब हमें ये चीज़ें इस डिटेल पेज में एक्सेस करनी है कि हमारी प्रोडक्ट आईडी क्या है। तो अब हम क्या करेंगे, useParams hook का यूज करेंगे। वो चीज़ मैं इंप्लीमेंट करके दिखाता हूँ कि ये product ID and product name मुझे कैसे मिलेंगे। तो प्रोडक्ट, आ, मैं प्रोडक्ट के डिटेल पेज पे आ गया। मैं यहाँ पे मैंने क्या किया, कॉन्स्ट पैरम्स को, const param equal to useParams and useParams को मैंने इंपोर्ट कर लिया है React Router DOM को। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कंसोल डॉट लॉग में useParams को useParams hook में को प्रिंट करके देखते हैं कि useParams hook में हमें मिल क्या रहा है। सो, हमें मिलना क्या चाहिए कि ये जो मैंने product ID and product name pass किए हैं ये हमारे useParams में आने चाहिए, जो मैं यहाँ पे ये पैरम्स में प्रिंट कर रहा हूँ। तो वो चीज़ हम चेक करेंगे कि वो चीज़ आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। मैं यहाँ पे जाता हूँ और ये मेरा मेन पेज है जहाँ पे सारे प्रोडक्ट सपोज मान लीजिए लिस्ट है। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो मेरा यूआरएल चेंज होगा। यहाँ पे मेरा यूआरएल चेंज हो गया slash detail slash two and slash link अनक्रिस्ट, ठीक है। तो ये मेरा, ये मेरे क्या है, प्रोडक्ट की आईडी है एंड ये मेरा क्या है, प्रोडक्ट का नेम है। तो अब मैंने कंसोल डॉट लॉग में जैसे कर रखा है, यूज पैरम हुक्स है, ये मैंने कंसोल कर रखा है। तो मैंने यहाँ पे मेरा क्या है, प्रोडक्ट आईडी मेरा आ रहा है, प्रोडक्ट नेम भी आ रहा है।
तो यहाँ पे जैसे मैंने जो भी वेरिएबल में ऐड कर रखा था, यहाँ प्रोडक्ट आईडी ऐड कर रखा था, तो सेम यही useParams में मुझे उसी नाम से वो चीज़ मिल जाएगी। तो यहाँ पे मुझे प्रोडक्ट आईडी मिल गया। इसके बाद अगला मैंने क्या पास कर रखा है, प्रोडक्ट नेम पास कर रखा है, तो वो मुझे यहाँ पे अगला प्रोडक्ट नेम मिल गया। अभी मैं इसको जैसे चेंज कर दूँ तो जैसे प्रोडक्ट आईडी नंबर, तो ये मुझे क्या हो जाएगा, ये मुझे इसी सेम वेरिएबल के नाम से मिलेगा, प्रोडक्ट आईडी नंबर। ठीक है, अभी इसको मुझे एक्सेस करना है तो ये बस सिंपली मुझे क्या करना है, यहाँ पे सपोज यहाँ पे मैं क्या करूँगा, const product ID new equal to params dot product ID. यहाँ पे ऐप डॉट जे एस मैंने जो डिफाइन कर रखा है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि इसी वेरिएबल के थ्रू वो एक्सेस होगा। Params dot product ID number and इसी तरह कॉन्स्ट मुझे प्रोडक्ट का नाम चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, params dot product name. अब मैं इसको कंसोल डॉट लॉग अगर मैं करता हूँ, यहाँ पे मैं प्रिंट कर देता हूँ प्रोडक्ट आईडी न्यू एंड यहाँ प्रिंट कर देता हूँ प्रोडक्ट नेम, तो ये दोनों चीज़ें मेरी प्रिंट हो जाएंगी। अभी मैं इसको पेज को रिफ़्रेश करता हूँ तो यहाँ पे मेरा क्या आ गई, प्रोडक्ट आईडी न्यू में क्या वैल्यू आ गई, टू आ गई, एंड प्रोडक्ट नेम में क्या आ गया, जो भी मेरा नाम था वो आ गया। सो useParams का यूज, हुक का यूज़ तभी करेंगे जैसे हम कुछ भी राउटर से हम कुछ भी यहाँ पास कर रहे हैं कि हमारा ये प्रोडक्ट का आईडी कुछ भी हो सकता है, प्रोडक्ट का नेम भी हो, आ, कुछ भी हो सकता है। तो जब इन चीज़ों को एक्सेस करना हो तब हम क्या करेंगे, useParams hook का यूज करेंगे। Thank you all, I hope कि ये वीडियो पसंद आई होगी।